नमस्कार दोस्तों, मैं अनीता और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel plant lover Anita में। तो सबसे पहले मैं आप सभी दोस्तों का धन्यवाद करना चाहूँगी जो भी मेरे चैनल से नए जुड़े हुए हैं। तो इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा। और ये कैलेनकोई के बहुत सुंदर से फ्लावर जो हैं ब्लूम हो गए हैं, बहुत सुंदर लगता है। ये देसी कैलेनकोई है। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो जो है वो है सीडलिंग करने का। तो ये जो मिट्टी मैंने धूप में रखी थी उसको दो दिन हो गए हैं आज। तो अभी मैंने इसमें और खाद मिलाई है, गोबर खाद इसमें मिला के अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। और अभी मैं इसे ग्रो बैग में भरूंगी और ग्रो बैग भी मेरे घर के जैसे टाइड के पैकेट हैं तो उन्हीं को मैं अब garden में यूज़ करूँगी। अगर हम यूज़ नहीं करते तो फेंक ही देते, तो इससे अच्छा है कि इनको garden में यूज़ किया जाए। वैसे भी ये काफ़ी मजबूत होते हैं। और नीचे मैंने इनको सब कट लगा दिए हुए थे पहले से, ताकि ड्रेनेज जो है अच्छा बना रहे और पानी बिल्कुल रुके ना। तो ये देखिए, इसका विशेष ध्यान रखना पड़ता है ड्रेनेज का। तो अच्छे से कट लगा दिए मैंने, पानी बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए इनमें। तो इन ग्रो बैग को आज मैं इससे भरूंगी। और ये किचन वेस्ट है, जैसे प्याज लहसुन के सब्जी के छिलके जो भी होते हैं, ये भी मैं ग्रो बैग में नीचे नीचे जो है भर दूंगी। तो इससे ये जो है धीरे धीरे डिकम्पोस्ट होता रहेगा और एक अच्छी सी खाद भी बन जाएगी और पौधे को जो है इसी से पोषक तत्व भी मिलते रहेंगे और पौधा साथ के साथ जो है ग्रोथ करता रहेगा। तो एक ग्रो बैग जो है मैं आपको भर के दिखाती हूँ। ये देखिए, सबसे पहले मैं इसमें सॉइल ही डालूँगी नीचे। तो लगभग दो इंच के आसपास सॉइल इसमें डालनी है। और उसके बाद में जो भी मेरी कल मैंने प्रूनिंग करी थी पिछले कल, तो जो भी सूखी पत्तियाँ ब्रांचेज निकली थी, हरी पत्तियाँ कुछ भी, वो मैं इसमें डाल दूँगी अच्छे से। और देखिए, ये भी एक धीरे धीरे डिकम्पोस्ट हो जाएंगी तो खाद का रूप ले लेंगी और मिट्टी भी जो है कम भरनी पड़ेगी। ये देखिए, तो इतने इतने बड़े जब ग्रो बैग हम भरते हैं तो मिट्टी जो है ज़्यादा लगती है। तो इस तरह से वेस्ट जो garden की ये जो हमारे पत्ते या प्रूनिंग करके ब्रांचेज निकलती हैं छोटी छोटी, इनको कभी भी फेंके ना, इनको आप स्टोर करके रखें और इस तरह से यूज़ कर लें, चाहे वो गमले में भर लें नीचे या फिर ग्रो बैग में। तो वो धीरे धीरे खाद भी बन जाती है और वो मिट्टी मिट्टी ही बन जाती है बाद में। तो देखिए, इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। और फिर फिर से मैंने एक लेयर मिट्टी की डाली है और उसके बाद में मैं इसमें ये एक जो है किचन का वेस्ट डाल दूंगी और इसके ऊपर सारी की सारी मिट्टी भर दूंगी अच्छे से दबा दबा के। और ये देखिए, इस तरीके से मतलब खाद अच्छी बन जाती है। किचन का वेस्ट भी बिल्कुल ना फेंके, उसे भी आप इस तरीके से यूज़ करें और अच्छी जो है खाद बनती है ये। और मैंने इससे पहले भी इसके काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देखे हैं तो कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है कि आप पहले इसकी खाद बनाओ अलग से, फिर मिक्स करो। इस तरीके से भी जो है साथ के साथ खाद भी बनती है और प्लांट भी बीच में ग्रो होते रहते हैं। तो ये देखिए मैंने सारे ग्रो बैग भर दिए हैं, तीन हैं ये और एक मेरे पास ये फ़्लिपकार्ट का पड़ा हुआ था। इसकी लाइफ ज़्यादा नहीं होती, पतला सा होता है, लेकिन इसमें ये बड़ा था तो मिट्टी इसमें काफ़ी ज़्यादा आई तो मैंने सोचा इसमें मैं लोबिया लगाऊँगी। तो आपको अभी सीड दिखा लूँ मैं, ये देखिए, ये तरबूज के सीड हैं ये वाले, ये पिछले साल के रखे थे और ये लोबिया के हैं और ये खरबूजा के सीड। तो ये सब मैं आज ग्रो करूँगी और साथ में तोरी भी तोरी की भी सीडलिंग करूँगी और बाकी जो और भी वेजिटेबल हैं गर्मियों की तो वो सारे मैं अभी सीड लेके आऊँगी। अभी मेरे पास सीड नहीं है, जो मेरे पास अवेलेबल थे वही मैं आज ग्रो करूँगी। तो आप भी ये सारी गर्मियों की सब्जियों को अभी लगा लें। बहुत सारी सब्जियाँ हैं, घीरा खीरा, घिया, लौकी और भी भिंडी, ये सब चीज़ें आप जो है लगा लें। ये है लोबिया और ये इसको मैं इसमें लगा रही हूँ। ये देखिए, ज़्यादा डीप नहीं लगानी है, थोड़ा छोटा सा होल बना के उसमें डाल के मिट्टी ऊपर से अच्छे से ढक देनी है और बाद में इनमें अच्छे से वाटरिंग भी कर देनी है। और ये देखिए, ये बाकियों में जो है, दो में मैं watermelon लगाऊँगी और एक में जो है दूसरा खरबूजा लगा दूँगी। तो पिछले साल मैंने लगाया था watermelon तो लेट लगा था, लेकिन उसमें भी एक दो आए थे तो एक ख़राब हो गया था और एक हमने, एक जो था वो पक गया था और हमने खाया था। बहुत अच्छा टेस्ट आता है जब हम ऑर्गेनिक चाहे फ्रूट हो चाहे वेजिटेबल हो, घर की उसका अलग ही टेस्ट होता है। तो इस बार मैंने जो सीड रखे थे पिछले साल के, वो अभी मैं ग्रो कर रही हूँ, जल्दी कर रही हूँ ताकि जल्दी से जल्दी फ्रूटिंग हो जाए। एक डेढ़ से दो महीने के अंदर अंदर ही फ्रूटिंग जो है स्टार्ट हो जाती है इनमें। तो ठीक है, अभी देखते हैं क्या रिज़ल्ट देता है ये और ये सारी सीडलिंग बस इसी तरीके से कर देनी है और पानी का भी पूरा ध्यान रखना है, मिट्टी जो है मॉइस्ट रखनी है सीडलिंग की और ज़्यादा तेज़ धूप में भी इसे नहीं रखना है। इस तरफ धूप जो है अच्छी आ जाती है, लेकिन जहाँ पे रखा है वहाँ पे नहीं बिल्कुल डायरेक्ट नहीं पड़ेगी, थोड़ी छन के मिलेगी। तो बस यही ध्यान रखना होता है सीडलिंग का। जब जर्मिनेट हो जाएगी, थोड़ी सी बड़ी हो जाती है तो फिर उन्हें धूप वाली जगह पे रखना है, क्योंकि इन पौधों को जो है धूप बहुत ज़रूरी होती है।
तो इसी तरीके से मैं बाकी सीड भी लगा दूँगी तोरी वगैरह के और बाकी के जब लेके आऊँगी तब लगाऊँगी। तो ये देखिए अभी मैंने सारे प्लांट्स को रीअरेंज भी किया है। आगे जो है अभी धूप तेज़ होना लग, लगी है तो प्लांट जो है जल जाएँगे, इसी वजह से मैंने इन सबको उठा के अब पीछे करके रख दिया है और ये पूरा क्लीन भी किया है अच्छे से आज। ये देखिए सारे पॉट्स इस तरफ़ भी कर दिए, कुछ पहले आगे रखे थे। तो सुबह शाम की ज़्यादा ठंड है और दिन में धूप तेज़ है। एक और ये देखिए छोटा सा मिट्टी का मेरा प्लांटर है, इस, इसमें जो है मदर ऑफ़ थाउज़ेंड का एक प्लांट लगा था, जिसमें देखिए कितनी हाइट चली गई है। यहाँ बीच में पाँच छः पत्तियाँ हैं और ऊपर आके देखिए इस पर फ्लावरिंग हो रही है। तो मेरे garden में first time mother of thousand जो है ब्लूम किया है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये भी, बहुत ही सुंदर। इसका जब मेच्योर प्लांट हो जाता है ना तभी इस पर फ्लावरिंग होती है। तो ये पहले ऐसी जगह रखा था जहाँ पे इसे धूप जो है न के बराबर मिलती थी, इसीलिए इस पर पत्तियाँ जो हैं बिल्कुल कम है। तो फ्रेंड्स यही था मेरा आज का वीडियो। आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।